मत्ती ग्यारह अट्ठाईस का वचन अगर हम ध्यान से देखें और वहां पढ़ें तो लिखा है कि हे सब परिश्रम करने वाले, परिश्रम करने वाले, आप जहां भी रहेंगे हमें परिश्रम करने की ज़रूरत है, चाहे वो शारीरिक दुनिया हो या एक आत्मिक दुनिया। हमें एक मेहनत करने की ज़रूरत होती है, एक परिश्रम करने की ज़रूरत होती है। बस फ़र्क यही है कि हम आत्मिक, हम जब शरीर की दुनिया में होते हैं तो शरीर की लालसाओं के अधीन परिश्रम करते हैं, लेकिन जब हम आत्मिक दुनिया में होते हैं तो हम परमेश्वर के अधीन परिश्रम करते हैं, जहाँ पर हमारे परिश्रम का रिजल्ट मिलता है, प्रतिफल मिलता है। आमीन। जहाँ पर हमारे लिए एक आशा होती है, जहाँ पर हमारे लिए एक उम्मीद ठहराई जाती है और वह उम्मीद हमारे जीवन में पूरा होती है। आज वही बात प्रभु आपके लिए भी करना चाहते हैं कि जब हम प्रभु के पास आते हैं, यीशु पिता के पास आते हैं, तो हम सब एक उम्मीदों के साथ यहाँ बैठे हुए हैं। हमारी उम्मीद होती है कि हमारे जीवन से थकान दूर हो, एक ऐसी थकान जो प्रति सुबह उठता हूँ तो हमारे दिमागों को पकड़ लेती हैं और हमारे मनोविचारों को पकड़ लेती हैं, और वो थकान कहीं परिवार में अगर पति पत्नी है तो पति के द्वारा आ गया, कहीं पत्नी के द्वारा आ गया, कहीं बच्चों के द्वारा आ गया, या तमाम परिस्थितियों के द्वारा वो थकान आपकी ज़िंदगी को थकाता रहता है और एक दिन वो इंसान जल्द ही पू-, बगैर उम्र पूरी किए हुए मर जाता है। प्रभु कह रहा है कि हे सब परिश्रम करने वाले लोगों, मेरे पास आओ। वो हमें एक मौका देता है वचन के अनुसार, और जब हम उसके पास आते हैं तो प्रभु हमें एक विश्राम की बात कर रहे हैं। यहाँ लिखा है कि मैं तुझे विश्राम दूंगा। आज दिमाग, इंसानों का दिमाग टेंशन में होता है। सुबह उठता है टेंशन, शाम होती है टेंशन, सोता है तब भी टेंशन, जागता है तब भी टेंशन, टेंशन ही टेंशन उसको चारों तरफ होती है। कभी तो उसको आराम नहीं मिल रहा। वो सोचता है मैं क्या करूं, मेरे, मेरे दिमाग में बहुत उलझन है, व्याकुलता है, मैं चैन नहीं पा रहा हूं अपने मनों में। प्रभु कह रहा है कि मेरे पास आ। वो लिखा है यहाँ पर, हे सब परिश्रम करने वाले बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ। अगर स्क्रीन पर अगर आप देखें ध्यान से, वचन यही दिखाता है कि हे सब परिश्रम करने वाले बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ और मैं तुझे क्या दूंगा। अगर मैं आपसे सवाल करूं तो विश्राम हर एक को जरूरत है कि नहीं है? चाहे वो जो भी व्यक्ति हो, क-, कोई भी व्यक्ति हो, वो उन सब के जीवन में एक विश्राम चाहिए। वो ऐसा सोचते हैं, ऐसा कल्पना करते हैं कि प्रभु मुझे एक विश्राम दीजिए, मेरे जीवन में एक विश्राम आए, क्योंकि मैं पैसा तो बहुत तमा-, कमाता हूँ, पैसा मैंने बहुत अ-, अच्छा इकट्ठा कर लिया है, बैंक में इकट्ठा कर लिया है, पर मेरे जीवन में शांति नहीं है करके सोचता है। हालेलुया। याद रखें इस बात के लिए, शांति नहीं है।
विश्राम नहीं मिल रहा है, हमारे मनों में विश्राम नहीं है, हमारे कामों में विश्राम नहीं है, उलझन है बेटी के प्रति, बेटा के प्रति लेकर कुछ न कुछ विषय आपके सामने ऐसे रख दिए गए हैं जिसके प्रति आप उलझन में हो, निवारण नहीं मिल रहा सिवाय धोखा के। धोखा ही धोखा है। पर प्रभु कह रहा है, हे सब परिश्रम करने वाले बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ और मैं तुझे विश्राम दूंगा। चाहिए क्या विश्राम? हाथ उठा के बोल सकते हैं, हमें विश्राम चाहिए। तो परिश्रम करने वालों के लिए क्या लिखा गया? विश्राम। जो परिश्रम करता है वह विश्राम पाता है। कामकाजी व्यक्ति दूसरों के सामने हाथ नहीं फैलाता। बाइबल कहती है कामकाजी मनुष्य सम्मानित ठहरता है और वह राजा के सामने पहुंचता है। काम करने वाला एक व्यक्ति, आलसी व्यक्ति के बारे में नहीं, परंतु प्रभु जब मत्ती लेखक 11 अध्याय के 28 वचन को पढ़ रहे थे तो लिखा है कि परिश्रम करने वालों के लिए विश्राम है। किसके लिए? हमारा परिश्रम किस उद्देश्य के लिए हो रहा है करके प्रभु आपसे जानना चाहते हैं। पर याद रखो कि प्रभु क्या कह रहा है, संतानों, हे सब परिश्रम करने वाले। परिश्रम करने वाले की दशा कैसी है? क्या वो व्यक्ति जो परिश्रम कर रहा है उसके पास क्या एक वचन है? क्या उसके पास यीशु पिता है क्या? क्योंकि परिश्रम का फल तब मिलता है, एक अच्छा फल तब मिलेगा जब आपके पास परमेश्वर मौजूद होंगे। आमीन। क्योंकि हम देखते हैं कि एक भ-, एक कमाने के लिए बाहर गया और वो जैसी कमाई करके बाहर से वापस आ रहा था, बीच में ही उसके सारे पैसे को किसी ने चुरा लिया या उसके जीवन में घात हुआ और उसके जीवन में चोटें आई और वो हॉस्पिटल पहुंच गया। विश्राम वहां नहीं। पर प्रभु कह रहा है कि यदि आप अपनी जिंदगी आत्मिक जिंदगी जी रहे हो, आत्मिक जीवन में हमारे लिए परिश्रम भी ठहराया गया। कौन सा परिश्रम करना है जिससे हमारे जीवन में जो हम कर रहे हैं वो सुरक्षित रहे। आमीन। एक आशीष प्राप्त किया हुआ व्यक्ति परिश्रम करता है, सही है। यूसुफ जब अपना जीवन का शुरुआत करता है वो बहुत परिश्रमी व्यक्ति थे। याकूब जब शुरुआत करता है अपनी लाइफ को, वो बहुत परिश्रमी व्यक्ति थे। वो अपने मामा लाबान के यहाँ जाकर के अपने मामा की भेड़ बकरियों की रखवाली करते रहे 20 बरस तक। और इस 20 बरस में वो प्रभु को प्रथम स्थान पे रखा और प्रतिदिन घुटना टेक के दुआ करना, उपवास के साथ जीना, वचन के साथ जीना उनका लक्ष्य था। एक दिन की बात नहीं थी, उनका जीवन ये दिनचर्या था, उनकी आदत थी। सुबह उठकर घुटने पे आना है, प्रभु के सामने बलिदान चढ़ाना है, भेड़ बकरियों से कुछ लेकर के उसका दशवांश प्रभु के सामने रखना है, उसका उठाई हुई भेंट को प्रभु के लिए बलिदान करना है। ये अपेक्षा के साथ याकूब जीते रहे। 20 साल के अंदर, बोलिएगा कितने साल के अंदर?
अपने मामा लाबान से भी अधिक धनाढ्य हो गया। उसके पास बहुत सारी भेड़ बकरियाँ सोने चांदी से वो भरपूर कर दिया गया, क्योंकि उसके परिश्रम में परमेश्वर की मौजूदगी थी। हेलो, क्या बातों को समझ रहे हैं? हमारे हाथों के कामों में किसकी मौजूदगी होनी चाहिए? प्रभु कहता है पवित्र हाथ उठाकर महिमा कर, पर मेरे हाथ तो अपराध किए हुए हैं। प्रभु कहता है अपनी जुबान खोलकर धन्यवाद कर, पर मेरी जुबान तो अपराध का शिकार हुई है। प्रभु कहता है अपनी आँखें उठा और उसको महिमा दे, पर मेरी आँखें लालसाओं का शिकार हो गई। वहाँ पर परिश्रम का कोई फल नहीं मिलता, वहाँ पर धोखे का बल आता है, वहाँ पर बेचैनी का बल आता है, वहाँ पर गरीबी का बल आता है, वहाँ पर बार बार हॉस्पिटल जाने का एक इंतजाम हो जाता है। लेकिन जिस समय हम अपने हाथों को पवित्र बना लेते हैं, मतलब हम अपने जीवन की उम्मीदों को प्रभु के ऊपर रखते हैं और हमारा भरोसा टोटली प्रभु होता है, और उस समय हमारा परिश्रम एक फल के साथ दिखाई देता है। हमारे हाथों के कामों पर किसका बल दिखाई देगा? उस प्रभु का बल दिखाई देगा, क्योंकि उसने कहा परिश्रम से मेरे पास आना है, मेहनत से मेरे पास आना है। कामकाजी व्यक्ति को राजा के सामने खड़ा होने का अवसर मिलेगा, ऐसा वचन में कहता है। अगर हम कामकाजी नहीं हैं, हम अपने जीवन में निराशा को देखेंगे। पहले का काम अब के काम में जमीन आसमान का अंतर है। आपने अपने जीवन को बदल दिया, अब आपके कामों में संघर्ष नहीं होगा। अब हमारे कामों में संघर्ष नहीं होगा। अब तो वही बेटा जो नाकामी करता था, वही बेटा कहेगा मम्मी मुझे कमाने के लिए जाना है, मुझे एक, एक अच्छी नौकरी करना है। जहाँ उसे काम मिलता है वो ईमानदारी से काम करता है, अपने माता पिता के लिए कमा कर सारे पैसे देता है। हालेलुया। वो अपने माता पिता के प्रति आज्ञाकारी बनता है, अपने माता पिता के प्रति बहुत ही वफादार होता है और वो मसीहत की चाल चलता है, वो yeshu mashi के स्वभाव में जीता है। अब उसके हाथों के काम में संघर्ष नहीं, अब उसके हाथों के कामों में yeshu mashi है। यहाँ भटका, वहाँ भटका, उधर काम किया, इधर काम किया, उधर गिरा, इधर गिरा, उधर कर्ज लिया, उधर रोया, अब ऐसा नहीं है। अब मेरे परिश्रम के साथ मेरा प्रभु मेरे साथ है। अब मैं सुबह उठता हूँ, बगैर प्रार्थना किए मैं काम पे नहीं जाता, और जब मैं अपने काम को फिनिश कर लेता हूँ तो मैं एक थो-, एक छोटा सा धन्यवाद देता हूँ, प्रभु अब मैं अपने काम को करके अपने घर वापस जा रहा हूँ। प्रभु कहेगा जा बेटा। और घर पहुँचने के बाद हम प्रार्थना करते हैं, हम वचन के साथ समय व्यतीत करते हैं, आधा घंटा एक घंटा परिवार के साथ बैठते हैं, बच्चों के साथ बैठते हैं, माता-पिता के साथ बैठते हैं और उनके साथ हम वचन खोलकर पढ़ लेते हैं। क्या वचन पढ़ा? मत्ती 11:28, हे सब परिश्रम करने वाले बोझ से दबा हुए लोग मेरे पास आ, मैं तुझे विश्राम देने वाला हूं। विश्राम यदि प्रभु दे, संघर्ष खत्म होता है। विश्राम यदि प्रभु दे, हमारी व्यर्थ खर्च खत्म होता है।
इसके लिए वफादार विश्वास योग्य बनना पड़ेगा। पड़ोसी को बोलो, वफादार विश्वास योग्य बनना पड़ेगा। किसके प्रति? किसके प्रति? हाँ, उस यीशु के प्रति, परमेश्वर के प्रति हमें क्या बनना पड़ेगा? हाथ उठा के बोलना है, विश्वास योग्य बनना पड़ेगा। तेजी से बोलो, विश्वास योग्य बनना पड़ेगा, विश्वास योग्य बनना पड़ेगा। आमीन बोलेंगे। हालेलुया। यिर्मयाह अध्याय 31 वचन 25, वहां अपनी डायरी में अगर आप नोट करेंगे तो वचन कुछ प्रभु आपसे ऐसा कह रहे हैं। यिर्मयाह 31 अध्याय 25 वचन को हमारे साथ देखिए। बाइबल क्या कह रहा है? क्योंकि मैंने थके हुए लोगों के प्राण तृप्त किया। क्योंकि मैंने थके हुए प्राणों को क्या किया? तृप्त किया, और उदास लोगों के प्राणों को भर दिया है। आमीन। क्या हम वचन को खोज रहे हैं क्या? क्योंकि मैंने थके हुए लोगों को, मैंने, क्योंकि मैंने थके हुए लोगों का प्राण तृप्त किया है और उदास लोगों के, उदास लोगों के प्राणों को आनंद से भर दिया है। यह वचन आपके लिए है, स्वीकार करें। आप थक जाते हैं, आप में उदासी आती है। इस संसार की बातें मनुष्य को थकान में लेके जाती हैं। यह संसार का जो व्यवहार है मनुष्य को थकान में लेके जाता है। यह संसार की तमाम चीजें होती हैं ऐसी जो परमेश्वर पिता के विधान के उलट में वो आपको थकान में लेके जाती है। एक ऐसी थकान जहां पर आपको प्रार्थना करने का मन नहीं होता, जहां पर आपको परमेश्वर के साथ संगति करने का मन नहीं होता, ऐसा संसार आपको थकान देता है। अपने बुरे आचरणों के द्वारा, बुरे व्यवहार के द्वारा, बुरे चाल चलन के द्वारा आपकी लाइफ में एक थकान आती है। और यहाँ वचन में लिखा है, मैंने थके हुए लोगों के प्राण तृप्त किया। आपके प्राणों को तृप्त करेगा, भरपाई करेगा। उस कमी को परमेश्वर, जो कमी आपके अंदर है, आपके प्राण के अंदर है, उस कमी को दूर करके प्रभु अपनी ओर से आपको आशीर्वाद देकर तृप्त करेंगे, ऐसा प्रभु कहता है। और लिखा है, वह उदास लोगों के प्राण को भर दिया है। उदास लोगों के प्राण को भर दिया है। उदास वह है जिसने अपने जीवन में संसार की बातों को जगह दिया, जिसने अपने जीवन में बुरी बातों को जगह दिया, वह एक उदासी का कारण है। वह उदासपन वाला व्यक्ति है। पर प्रभु कहता है कि मैं उदास में रहने वाले व्यक्ति को आनंद से भर दूंगा। ऐसा वचन आज आपको प्रभु दे रहे हैं। आमीन।
उम्मीद रखें परमेश्वर के वचन के ऊपर, भरोसा रखें परमेश्वर के वचन के ऊपर। वो थके हुओं को बल देने के लिए आया, उदास लोगों को प्रसन्न करने वाला परमेश्वर आपसे बात कर रहा है। आमीन। वो आपको यही तो कहना चाहता है कि यदि आप एक आत्मा में जीने वाले लोग हैं, यदि आप विश्वास के साथ, भरोसे के साथ चलने वाले भाई और बहन हो, आप एक परिश्रम करने वाले व्यक्ति हो। आ, यदि आप एक परिश्रम करने वाले व्यक्ति हो, प्रभु के, प्रभु के वचन के प्रति आप अपने आप को तैयार करते हो, वो चाहे कोई भी काम हो, आ, यदि प्रभु आपसे कहते हैं आप उसके लिए तैयार होते हो। आप अपनी उम्मीदों को तोड़ते नहीं हो, आप अपने भरोसे को बिखेरते नहीं हो, आप अपने उम्मीदों में दरार नहीं लाते हो, पर उसे आप स्थिर रखते हो। वही तो होगा एक विश्राम पाने वाला व्यक्ति।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।